आज मैं आप लोग को बतलाऊंगा कि किसी भी स्त्री और पुरुष को अपने वश में पल भर में ही कैसे कर सकते हैं। वह स्त्री चाहे देश हो या विदेश हो, कहीं भी हो, आप अपने घर बैठे किसी भी स्त्री और पुरुष को अपने वश में कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक गुडा गुडी का फोटो बनाना होगा और दो लवंग की जरूरत होगी और लाल चंदन की आवश्यकता होगी। और अपने घर में ही बैठे आप किसी भी स्त्री को या पुरुष को अपने वश में कर सकते हैं और अपने मन चाहे कार्य करवा सकते हैं। ध्यान रहे, ये एक आजमाया गया टोटका है। इसे लाखों करोड़ों का मैंने अब तक काम किया है और सबका काम सफल हुआ है। अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तभी इस मंत्र का प्रयोग कीजिएगा, नहीं तो नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर भाला किसी का कीजिएगा तभी अच्छा होता है, नहीं तो नहीं होता है। तो आइए हम बतलाते हैं आगे क्या करना है। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। तो आइए बतलाते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर लिखना है श्री गणेशाय नमः, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको एक गुड्डा का फोटो बनाना है, ठीक है। यहाँ पे कान बनाएंगे, जैसे मैंने बना रहा यहाँ पे, जैसे जैसे हम बना रहे हैं वैसे वैसे आपको यहाँ पे बनाना है। और ध्यान रहे, इस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। ये आजमाया गया टोटका है, इससे मैंने लाखों करोड़ों का अब तक मैंने काम कर दिया है। इसलिए आप भी इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए और आप भी कीजिए, आपका भी काम सौ परसेंट जरूर होगा, ठीक है। बहुत सारे हैं कि वीडियो पूरा नहीं देख पाते हैं, भगा भगा कर देखते हैं और बाद में बोलते हैं गुरुजी मेरा काम नहीं हुआ। इसलिए मैं आप लोग से यही कहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा। इस प्रकार से बनाएंगे, एक गुड्डी का फोटो बनाएंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रहे कान जरूर बनाएंगे, ठीक है। और इस तरह से बनाने के बाद में ये जो दोनों हाथ है यहाँ पे इस तरह से मिला देंगे, ठीक है। इस दोनों हाथ को इस तरह से मिला देंगे और यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से, इस तरह से ध्यान दीजिएगा। बस आपको गुडा गुडी का ही फोटो बनाना है। उसके बाद में उसमें क्या करना है, क्या कमाल दिखाना है कि वो पल भर में ही आपके वश में हो जाएगी। उसके बाद में आपको करना क्या है, देखिए अब आपका काम हो गया, आपका काम हो गया। अब आपको ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता इसमें नहीं है, ठीक है। ये गुडा ये गुडी। उसके बाद में आपको क्या लिखना है, यहाँ पे सात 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 लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है इस तरह से करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे सात, यहाँ पे लिखेंगे सात, ठीक है। और उसके बाद में इसको हम इस प्रकार से घेरेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे घेर रहा है, ठीक है ना। घेरने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे इस प्रकार से बना देंगे और यहाँ पे सात लिख देंगे और यहाँ पे इस तरह से बना देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है वैसे ही आपको बनाना है। उसके बाद में बनाने के बाद में लड़का का क्या नाम है, जैसे कि लड़का का नाम है रमेश, तो यहाँ पे रमेश लिख दिए, प्लस में लिखेंगे लड़की का क्या नाम, लड़की का नाम अगर सरिता है तो यहाँ पे हम सरिता लिख दिए, ठीक है। लड़का के पिता का नाम क्या है, लड़का के पिता का नाम अगर मोहन यादव है तो यहाँ पे लिख देंगे मोहन यादव, ठीक है। और उसके बाद में लड़की के पिता का क्या नाम है तो यहाँ पे लिख देंगे लड़की के पिता का नाम, जैसे है यहाँ पे राकेश यादव, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए। आपको क्या करना है, लड़की का नाम और लड़की के पिता का नाम, लड़का का नाम, लड़की के पिता का नाम, और उसके बाद में आपको इस तरह से बना लेना है। और ध्यान रहे इस प्रकार से जरूर बनाना है, ठीक है, और साथ लिख देना है। उसके बाद में आपको क्या लिखना है, यहाँ पे एक चीज लिखना है, दुहाई है अघोरी बाबा की, यहाँ पे लिख देना है दुहाई है अघोरी बाबा की। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है, आपको लाल चंदन इस पे छिड़क देना है इस प्रकार से। लाल चंदन छिड़कने के बाद में आपको क्या करना है, ठीक है ना, आपको एक लौंग यहाँ पे रखना है ऊपर, एक लौंग यहाँ पे रखना है ऊपर, ठीक है। दो लौंग रखेंगे यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे रखा हुआ। ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, तभी आपको समझ में आएगा। और आप किसी को किसी को भी आप अपने वश में कर सकते हो, वो भी घर बैठे, चाहे वो लड़की या लड़का, विदेश हो या किसी भी शहर में हो, आप उसका फोटो बना करके इस तरह से आप उसको अपने वश में कर सकते हैं। यह एक आजमाया गया टोटका है, इसे अब तक लाखों करोड़ों का काम हो चुका है, इसलिए आप भी इसको आजमाइए, आपका भी काम जरूर होगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको करना है, ठीक है ना। और उसके बाद में आपको क्या करना है, इसको इसी तरह से आपको क्या करना है, मोड़ करके आप जहाँ सोते हैं उस सिरहानी के नीचे रख देना है, ठीक है। और उसके बाद में सिरहानी के निकालने के बाद में जब सोने जाते हैं आप, तो उसके बाद में आप क्या करते हैं, इसको निकाल देना है। निकालने के बाद में आप किसी भी बहते हुए पानी में क्या करना है, इसको लड़की का नाम लेते हुए छोड़ देना है। किसी भी बहते हुए पानी में, किसी भी बहते हुए पानी में छोड़ देना है।
उसके बाद में आपको करना क्या है कि इसको सोते समय निकाल करके अपने सिरहानी के नीचे रह करके क्या करना है, सिरहानी पे आपको इस तरह से मारना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच बार इसको मारना है ऊपर से। और मारने के बाद में क्या करना है, आपको यह बात बोलना है, जैसे कि लड़की का नाम सरिता है तो यह बात बोलना है अपने मन में, सरिता तुम हमसे बहुत प्यार करती हो, मैं जानता हूँ तुम हमसे बहुत प्यार करती हो, तुम हमारे बिना नहीं रह पाओगी, तुम हमसे मिलने के लिए बेकरार हो, तुम बहुत जल्द मेरे पास आ रही हो, मैं जानता हूँ तुमको दुहाई है अघोरी बाबा की। बस इतना ही बात आपको सात बार बोलना है, ठीक है। और इसको क्या करना है, फिर तकिए में ही रख देना है, ठीक है। और इस प्रकार से आपको तीन दिन करना है। मैं गारंटी देता हूँ चौथा दिन वो लड़की खुद आपसे कांटेक्ट करेगी, किसी भी तरह से आपसे बात करेगी, आपके पास आएगी। यह आजमाया गया टोटका है, जिसने भी किया है उसका काम सफल हुआ है, सौ परसेंट हुआ है। मैंने भी बहुत सारे भक्तों का काम किया है और सबका काम हुआ है। इसलिए ध्यानपूर्वक इस प्रक्रिया को कीजिएगा, ठीक है।